question no 1 कि इस जिव में हिमोगुलो भी नई होता है option no A, पक्छी, option no B, मक्षी, option no C, मनुस्य, कि option no D, इनमें से कोई नहीं तो दोस्तों इसका सई अंसर हो जाएगा option no B, correct answer अब next question की बात करता है, question number second, hemoglobin की कामी से कौन सा रोग होता है, option number A, मधुमे, option number B, पिलिया, option number C, एनिमिया, option number D, की डाइरिया दोस्तो, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number C, अर्थात क्या बोल सकते हैं, एनिमिया, अब next question देखते हैं, question number 3, परसिद पुष्टक, दो माइक्रो गराफिया, किनके द्वारा लिखी गई थी, option number A, रोवर्ट सन, option number B, ब्राउन, option number C, डार्विन, option number D, की रोवर्ट हूंक, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, option number D, अर्थात क्या कह सकते हैं, अब दोस्तो, रोवर्ट हूंक, question number 4, पौधो और पस्वो की कुष्काओं का बैग्यानिक अध्याजन क्या कह लाता है, option number A, आनुवन सी की, option number B, कुष्काओं का बैग्यान, option number C, साइटो जेनेटिक्स, option number D, उत्तक बैग्यान, तो दोस्तो, इसका साई एंसर हो जाएगा, option number B, कुष्का बैग्यान, next question की बात करते है, question number 5, मानोई हिर्दय घीरा हुआ है, option number A, पेरिकाडियम से, option number B, जाइलम से, option number C, फोलोयम से, option number D, पलाजमा से, तो दोस्तो, इसका सही एंसर हो जाएगा, option number A, पेरिकाडियम, अब next question की बात करता है, रक्त, question number 6, रक्त इनमें किसकी उपर्श्थिती के कारण, लाल दिखता है, option number A, थ्रोमबेन, option number B, फाइबरीन, option number C, हिमोगलोबीन, option number D, थ्रोबो, थ्रोमबो पलास्टिन, अर्थात मतब थ्रोमबो पलास्टिन, इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तो, option number C, हिमोगलोबीन, अब next question की बात करता है, question number 7, शूध या अक्सिजनित रक्त को, हिर्दय से सरीर के विविन भागों में ले जाने वाली रक्त वाहिनियां, क्या कहलाती है, option number A, धमनियां, option number B, सिराय, option number C, अलियंद, option number D, निले, तो दोस्तो, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number A, धमनियां, अब नेक्स question देखते हैं, question number 8, पादप में जैलम उतरदाई है, option number A, जल का वाहन, option number B, भोजन का वाहन, option number C, अमिन अमल का वाहन, और option number D, अक्सिजन का वाहन, तो दोस्तो, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number A, जल का वाहन, अब नेक्स question के बात करते हैं, question number 9, स्वापोसी पोसड के लिए क्या आवसेक है, क्या क्या आवसेक है, दिखिए, option number A, क्लोरोफील, एक बात बता आता हूँ, स्वापोसी, स्वापोसी पोसड के मतलब इसमें हुआ, सिर्फ पावधे पेरपधी ही भाग लेंगे, अब चलिए question में बात करता हूँ, option number A, क्लोरोफील, option number B, सूरियक परकास, option number D, carbon dioxide, तथा जोल, option number D, उपरोप्त साभी, देखिए, आपर D, जो दिया है, क्लोरोफील, उसी option है, अब बात करता है, स्वापोसी पोसर, स्वापोसी पोसर हमेशा कहा है, का समझे, परकास संसर की बात कर रहा है, तो परकास संसर में हरी पेरपादा भाग लेता है, तो क्या-क्या उनको आउसकता परती है, भोजन बनाने के लिए, वही बात है, तो option number यहांब का हो जाएगा, तो हो जाएगा, option number D, उपरोप्त साभी, यह तीनो रहेगा, तभी पोसर होगा, यानि उस तरह नहीं होगा, यह तीनो की आउसकता परती है, पेरपादों को, तो दोस्तों, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number A, वाइविया स्वाशन, अब बात करते हैं, next question की, मत्ब कुष्चन number 11, तिल चट्टा में कितने जोड़े स्वास रंद्र पाए जाते हैं, option number A, 2, option number B, 8, option number C, 10, option number D, 6, तो दोस्तों, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number D, 6, अब next question की बात करते हैं, question number 12, परकाश संसलेसर प्राकरम में, निम नांकित में क्या नहीं होता है, option number A, पानी का तुटना, option number B, CO2 मुक्तोना, option number C, अक्सीजन मुक्तोना, और option number D, CO2 का उप्यूग, तो दोस्तों, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number B, CO2 का मुक्तोना, अब next question की बात करते हैं, अर्थात, question number 13, इन में किसके द्वारा, अमीबा, भोजन का आंत्रगरहन करता है, option number A, कुटपाद, option number B, परिवाहन, option number C, भोजन रसदाने, option number D, कैंदरक, तो दोस्तों, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number A, कुटपाद, अब बात करते हैं, next question, अर्थात, 14 नम्बर, अमीबा में अधिकांस पोसर कैसा होता है, option number A, साकाहारी, option number B, अंत्रगरहन, option number C, सर्वाहारी, option number D, स्वापोशी, तो दोस्तों, इसका सही जवाब हो जाएगा, option number B, अंत्रगरहन, या वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी, तो फिलीज, इस वीडियो को देखते हुए, मैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और इस चैनल से अभी नए हो, तो जूर जाएगे, क्यूंकि मैं डेली वीडियो बनाता हूँ, और मैं संपर्क में रहेगा, आपको बहुत कुछ मिलेगा सिखने को, इसलिए मेरे भाई, मेरे बन्दू, मैं चैनल से जूर जाएगे, और हम अगले वीडियो को लिए हाजी रहूँगा, तब तक के लिए धन्यवाद, बाए बाए, एक बात और दोस्तो, प्लीज, लाइक और कमेंट करियेगा, तो मुझे आसा होगा, मुझे उमीद होगा, कि हाँ, मुझे विश्वास भी होगा, कि हाँ, मेरे भाई बन्दू ने लाइक और कमेंट किये है, और जो भी उनको प्रव्लम हुआ है, उस समस्या को हमें बता है, ताकि जो भी आपको समस्या हो, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताईएगा उससे मैं सॉल्ब करने का परियाद जरू करूंगा और जरू करके भेजूंगा आपको या वीडियो बना दूंगा जो ऐसा पॉबलम हो वैसा मैं बनाऊंगा तब तक लिए धनवाद नेक्स वीडियो मिलते हैं